सर एक डाउट था।
हाँ बैठिए, बोलिए।
सर हमारे यहाँ जैसे त्योहारों में बहुत सारा पान यूज़ होता है, लोगों को पान खाने की बहुत आदत है, तो आप बताएंगे पान के फ़ायदे क्या हैं?
Pan ke fayda, तो जैसे आपने यहाँ पर दो टाइप के पान लाए हैं, एक ये है मगधी पान और ये है कलकत्ता पान। पान के आयुर्वेद में लगभग 12 से 15 फ़ायदे बोले गए हैं। तो सबसे पहला फ़ायदा पान का है, वो बोला है विशद। विशद मतलब ऐसे लोग जिनके मुंह हमेशा गंदा रहता है, बहुत ज़्यादा दांतों में गंदगी आती है, बहुत थूक वूक बनता है, थूकना पड़ता है, मुंह में क्लीनिंग फील नहीं होती है, इस तरह की तकलीफ़ है, या कफ से परेशान है कि हमेशा बोलते हैं कि सोते तो भी सलाइवा ये सब गिरते रहता है। तो पहला फ़ायदा तो है कि पान उसमें यूज़ किया जाता है। फ़ायदा नंबर दो पान का बोला है रुच्यम। रुच्यम संस्कृत एक शब्द है, उसका मतलब होता है कि पान खाने में टेस्ट बढ़ाता है। तो ऐसे लोग जो बोलते हैं कि आठ दस घंटा हो गया खा के, भूख ही नहीं लग रही है, खाने में मज़ा नहीं आ रहा है, अच्छा नहीं लग रहा है कुछ भी, कि मतलब पेट में खाना पड़ा हुआ रहता है, उनका मन करता है बट उनको मज़ा नहीं आता है, मीठा वीठा कुछ भी रख दिया तो खाने में जो पान है वो टेस्ट बढ़ा देता है, मज़ा बढ़ा देता है। तो जिनको भी खाने में मज़ा नहीं आता उसमें पान फ़ायदेमंद है। फिर तीसरा फ़ायदा आयुर्वेद में इसको बोला है उष्ण तीक्ष्ण। ये दोनों संस्कृत शब्द हैं। उष्ण मतलब पान गर्म होता है और ये फोड़ने का काम करता है। तो ऐसे लोग जिनको बहुत ज़्यादा ठंडी लगती है, बहुत ज़्यादा बॉडी में ब्लॉकेज है, हार्ट में ब्लॉकेज है, या फिर जिनको गांठें आप आजकल बहुत सुनते हो, हाइपोथायराइड लेडीज़ को होता है, पीसीओडी, गर्भाशय में गांठ होती है, फाइब्रॉइड यूटेरस जैसी चीज़ें होती हैं, स्टोन होता है, पथरी होता है, उन सारी जगहों पे आयुर्वेद में तीक्ष्ण मतलब फोड़ने वाली दवाइयाँ बोली हैं।
हाँ।
तो पान के अंदर क्योंकि तीक्ष्ण गुण है तो वो क्लीनिंग का काम करता है, तो ऐसे लोगों को पान खाना बहुत फ़ायदेमंद है।
ओके।
फ़ायदा नंबर चार पान का आयुर्वेद में ये बताया गया है कि इसे सरम बोला है। सरम हाँ, सरम मतलब होता है कि सरकाने का काम करता है।
सरम का मतलब? हाँ।
तो आपने ऐसे बहुत सारे लोग देखे होंगे कि सुबह पेट साफ नहीं होता, उनको चाय, कॉफ़ी, तंबाकू, सिगरेट, वो सब आइटम भी गर्म है।
हाँ।
तो पान के अंदर क्या प्रॉपर्टी है कि वो खाने को, ऐसे लोग जो लेट नाइट खाना खाते हैं, खाना हजम नहीं होता इसलिए पेट साफ नहीं होता। अगर वो रोज़ खाना खाने के बाद पान खाते हैं तो वो उनका खाना अच्छे से हजम होगा और पेट साफ होने में भी उनको मदद मिलेगी, स्पेशली जिनको चिकना मल होने की प्रॉब्लम।
अच्छा।
पांचवा फ़ायदा पान का बोला गया है बल्यम, अर्थात ये ताकत बढ़ाने का काम करता है। ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा मोटे हैं, बहुत आलस आता है, सुबह उठते ही हैं थके हुए, कई लोगों को नींद लेने के बाद अच्छा लगता है, बट ऐसे लोग हैं जो बोलते हैं कि अगर हम दिन में सो गए या रात में हम सो के सुबह उठे तो उनको भयंकर आलस लगता है, सुबह एनर्जी बिल्कुल नहीं लगती।
दो तीन घंटे हो जाने के बाद थोड़ा अच्छा लगता है। तो ऐसे लोग को अगर ताकत या स्ट्रेंथ चाहिए तो उनके लिए पान बहुत अच्छा है। खाना खाने के बाद पान खाएंगे, उनकी बॉडी में ताकत आने का काम पान करेगा। फिर पान का एक और फ़ायदा आयुर्वेद में बोलते हैं श्लेष्मलम, मतलब जिन लोगों को कफ बहुत होता है, कफ के कारण सर्दी, खांसी, आलस बहुत आना, मोटापा, ये सब कफ की बीमारियां हैं। जिनका हमेशा गले में <clears throat> ऐसे करना पड़ता है, न नेज़ल साइनसिस की तकलीफ है, ब्लॉक हो जाता है, ऐसी कफ की कोई भी बीमारी हो, बहुत ज़्यादा चाहे कफ थूकना पड़ रहा हो, नाक से कफ निकल रहा हो, नाक बंद हो, उन सारे लोगों के लिए पान खाना बहुत अच्छा है क्योंकि ये कफ को कम करता है। तो आलस आना, कफ बहुत ज़्यादा होना, मोटापा होना, उन सब में पान फ़ायदेमंद रहेगा। एक और बेनिफिट बताते हैं आयुर्वेद में, बोलते हैं आश्य दौर्गंध्य। आश्य दौर्गंध्य,
उसका क्या मतलब है?
आश्य दौर्गंध्य शब्द का मतलब होता है जिनको शरीर से बहुत दुर्गंध आती है। आपने ऐसे लोग देखे होंगे कि जो थोड़े मोटे, फैट ज़्यादा हो जाती है, उनको स्वेटिंग बहुत होता है, हाँ, बॉडी ऑर्डर बढ़ जाता है और बहुत दुर्गंध बदबू आती है, मतलब इतना कि उनको खुद के भी कपड़ों की स्मेल बर्दाश्त नहीं होती।
बॉडी ओडर बढ़ जाता।
आपने ट्रेन व्रेन में ट्रैवल किया हो तो देखा होगा कि बहुत स्मेल आता है। तो ऐसे में अगर ऐसे लोग पान खाना चालू करते हैं तो वो जो एक्स्ट्रा बॉडी में कफ है उसका पाचन करता है, और जिसके कारण वो सड़न, जो सड़न बॉडी में हो रही है एक्स्ट्रा कफ होने के कारण, ब्लॉकेज होने के कारण, तो उस कफ का पाचन करके बॉडी के दुर्गंध को ये कम करेगा। फिर दो तीन फायदे और पान के हैं। एक है स्वर, मतलब जिनका गला बार बार ख़राब होता है, सपोज कुछ मीठा खा लिया, आइसक्रीम खा लिया, कोल्ड ड्रिंक पी लिए, या रात के समय पे कुछ ठंडा पानी पी लिए, तो जिनको बार बार गले में खराबी की तकलीफ़ होती है, ऐसे लोग अगर पान खाते हैं तो उनका ये कफ कम करेगा, वॉइस इम्प्रूव करने में मदद करेगा। तो जिनकी आवाज़ खुल के नहीं आती है, स्पेशली छोटे बच्चों में ऐसे देखा जाता है कि उनका गला प्रॉपर क्लियर नहीं रहता, तो जिनको अच्छा गला चाहिए, अच्छा साउंड चाहिए, कफ की तकलीफ़ ठीक करनी है तो पान फ़ायदेमंद रहेगा। और दो फ़ायदे हैं, एक फ़ायदे है वहिनी दीपनम। वहिनी दीपनम अर्थात ये भूख को अच्छे से खोलता है, तो जिनको भूख लगती नहीं, खाने में अच्छा,
हम्म। या कम लगती है भूख, उसमें फ़ायदा करे।
उसमें फ़ायदा करेगा कि अगर आपने खाना खा लिया है, बारह चौदह घंटे हुए, खाना हजम नहीं हो रहा है, खाना खाने के बाद आप पान ऐड कीजिए और आपकी भूख अच्छे से खुलने लगेगी, आपको खाने में मज़ा भी आएगा क्योंकि रुचम भी है और आपकी ये भूख भी खोलने का काम करेगा। और लास्ट, जिनको खुजली बहुत होती है, तो खुजली दो टाइप की होती है, एक गर्मी लग के जिनको खुजली होती है उसमें तो पान नहीं लेना है, पर जिनको ठंडी लग के बहुत खुजली होती है, कफ बहुत ज़्यादा है, एसी पंखे में रह गए, ठंडा पानी
जैसे बॉडी में रुक्षता बढ़ गई हो।
रुक्षता में पान उतना काम नहीं करेगा। जिनको कफ बहुत ज़्यादा है, जिनको पसीना वसीना बहुत ज़्यादा लगता है, दूध दूध से तकलीफ होती है, ऐसे में अगर खुजली बहुत ज़्यादा होती है, बार बार गीलापन होने के कारण जिनको फंगस इन्फेक्शन होता है, उन सारी चीज़ों में पान फ़ायदेमंद है। तो आपके एक सवाल का इतना बड़ा आंसर है कि इतनी सारी चीज़ों में पान फ़ायदा करता है।
ओके, ओके। तो फ़ायदे तो समझ में आ गए हैं। पान खाने से नुकसान क्या है? जैसे अगर बहुत लोगों को आदत होती है अति सेवन करना, पान का अति सेवन कर लेते हैं, तो उसमें उनको क्या नुकसान हो सकता है?
अब आयुर्वेद की खासियत यह है कि वो हमेशा फ़ायदों के साथ नुकसान भी बोलता है। आयुर्वेद में आठ नुकसान पान के बोले गए हैं। तो एक और लंबा प्रवचन सुनने के लिए रेडी हो जाइए। पहला नुकसान उन्होंने बोला है ये पित्तकर है, मतलब ये शरीर में एक्स्ट्रा पित्त बढ़ा देता है।
पित्तवर्धक है ऐसा।
हाँ, तो पित्तकर, पित्तवर्धक, तो जिनको ऑलरेडी बॉडी में बहुत ज़्यादा गर्मी है, हीट है, मुंह में छाले वाले पड़ते हैं, हाथ पैर में जलन होता है, गर्मी के कारण कोई भी बीमारी होती है, अल्सर्स हो रहे हैं, कुछ भी हो रहा है, ऐसे लोग अगर पित्त, अगर ऐसे लोग पान खाएंगे, पित्त की तकलीफ है और पान खाएंगे, उनकी बीमारी और बढ़ जाएगी। नंबर दो जो प्रॉब्लम बोला है पान के साथ, वो बोला है रक्त पित्तकर, मतलब एक तो होता है बॉडी में ये गर्मी बढ़ा देगा, दूसरा अगर किसी ने ये आदत कंटिन्यू रखी कि चलो कुछ नहीं होता, आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों को पान चबाने की आदत होती है, तो ये इस लेवल तक हीट बढ़ा देगा कि आपको ब्लीडिंग हो सकती है, खून निकल सकता है नाक से, मुंह से, यूरिन से।
हम्म। हाँ, हाँ, आदत होती है,
अगर कोई लेडीज़ है उनको बहुत ज़्यादा पान खाने की आदत है तो उनको पीरियड्स में बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग की तकलीफ हो सकती है, इस तरीके की तकलीफ। तो जिनको ब्लीडिंग डिसऑर्डर है, ऑलरेडी प्लेटलेट्स कम है, बार बार खून निकलता है, ऐसे लोगों के लिए पान अच्छा नहीं है।
हम्म। नहीं।
तीसरा इसका नुकसान है पान का, वो है बोला है नेत्र रोगे। तो जिनको ऑलरेडी आंखों की बीमारी है कि आंखों में बहुत ज़्यादा ड्राई आइज जैसी तकलीफ है, जलन होता है, बहुत ज़्यादा टीवी, कंप्यूटर, लैपटॉप यूज़ करते हैं, जिनको मोतियाबिंद जैसी तकलीफ है उनके लिए तो पान अच्छा है, पर जिनको आंखों में बहुत ज़्यादा जलन होती है, आंखें एकदम लाल हो जाती है, आंखों में दर्द होता है, ऐसी आंखों से रिलेटेड कोई भी तकलीफ है तो पान अच्छा नहीं है। चौथी प्रॉब्लम पान के साथ आयुर्वेद में बोला है क्षते, जिनको इंजरी हुई है, एक्सीडेंट हुआ है, उन्होंने कोई ऑपरेशन कराया है, समझो कि गॉल ब्लेडर स्टोन निकाला है या अपेंडिक्स का ऑपरेशन हुआ है या कुछ घुटना उठने का ऑपरेशन हुआ है या एक्सीडेंट हो गया था और एक्सीडेंट के बाद कुछ ऑपरेट करना पड़ा।
हम्म।
अब ऐसा व्यक्ति सोचेगा कि ठीक है मैं पान खाऊं, तो वो जो उनको बीमारी हुई थी, एक्सीडेंट हुआ था, वो तकलीफ से रिकवर होने में ये प्रॉब्लम करेगा।
तो जिनका ऑपरेशन हुआ, मतलब चालू है या हो रहा है,
तो मतलब फ्रेश वो घाव है उनका, तब वो नहीं खा सकते,
बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ये ब्लीडिंग बढ़ा देता है। खून रोकने का काम जो बॉडी को करना है उसको ये थोड़ा प्रॉब्लम करेगा। और एक प्रॉब्लम है विष। विष मतलब जिन्होंने कभी ना कभी कोई पॉइजन लिया है। अब आपने देखा होगा कि कई बार लोगों का ब्रेकअप हो जाता है, ये कई बार लोग गुस्से में फिनाइल, चूहा मारने की दवा और कुछ ना कुछ पॉइजन्स ले लेते हैं।
कुछ भी।
तो जिन्होंने कभी ना कभी पॉइजन लिया है, या ऐसे लोग अगर गलती से पान खाना चालू कर दें तो वो पॉइजन का इफेक्ट ये बढ़ा देगा।
अच्छा,
मतलब 10-15 साल पहले आपने कुछ पॉइजन लिया था, चूहे मारने की दवाई ले ली थी गुस्से में, अब वो सब आपको बाहर आप आ गए, फिर भी उसके इफेक्ट तो बॉडी में रहते ही हैं। अगर ऐसा व्यक्ति कोई पान खाता है तो वो उस पॉइजन को और बढ़ा देगा। तो ऐसे लोगों के लिए पान अच्छा
तो उनके लिए पूरा वर्जित ही।
हम्म, टोटल रोकना चाहिए। और तीन कंडीशन बोली है। पहला, जो लोग सूखने लग गए हैं किसी भी कारण से, मसल सूख रही है, वेट लॉस हो रहा है, टीबी जैसे रोग जो है कि वजन पहले बहुत अच्छा था, अब किसी भी कारण से बॉडी एकदम सूखने लग गया है, ये पूरा अंदर घुस गया है, पूरा हड्डियां दिख रही है, तो किसी भी कारण से शरीर सूख रहा है, उनके लिए पान बहुत डेंजरस है।
हम्म।
मोटे लोग के लिए बहुत अच्छा है, बट पतले लोगों को ये तकलीफ करेगा।
नहीं खाना चाहिए।
और दो कंडीशन है जिनको ड्राइनेस बहुत ज़्यादा है बॉडी में, हाथ पैर में कट्स पड़ते हैं, ड्राई लिप्स जैसी, बाल ड्राई हैं, स्किन ड्राई है, फिशर्स जैसी बार बार तकलीफ होती है, उनके लिए पान अच्छा बिल्कुल भी नहीं है। और लास्ट कंडीशन, जिनको दारू पीने की आदत है कि ऑलरेडी आप एक नशा कर रहे थे, दारू वारू पी के बॉडी में गर्मी बढ़ी हुई है, लीवर ख़राब हो रहा है, अल्सर्स हो रहे हैं, वो सब, ऐसे लोगों का दारू पीने वालों के बॉडी में पित्त हमेशा बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ रहता है। ऐसे लोग अगर पान खाएंगे तो वो दारू के जितने साइड इफ़ेक्ट्स हैं वो पान और बढ़ा देगा। तो जिनको दारू पीने की, बियर वियर से लेके कोई भी दारू हो, वाइन, कभी भी अगर आप दारू पी रहे हो तो आपके लिए पान अच्छा नहीं है। तो इतने फ़ायदों के साथ इतने नुकसान भी आयुर्वेद में बोले।
तो सर, बहुत लोगों को जैसे मीठा पान खाने की आदत है जिसमें गुलकंद आता है, सौंफ आती है, तो ये सब चीज़ें, और कुछ लोग जो यूज़ करते हैं पान वो सुपारी, चूना वगैरह इस सब के साथ यूज़ करते हैं। तो कौन सा सही तरीका है पान खाने का, सही इंग्रेडिएंट्स के साथ, और कौन सा गलत तरीका है पान खाने?
पान के अगर फ़ायदे जैसे हम देखें कि अभी हमने जाना ये गर्म है, तो पान प्लस चूना अगर कोई ले रहा है तो वो कफ रिलेटेड जो बीमारियां हैं उसमें बहुत अच्छा काम करेगा। पीसीओडी है, हाइपोथायरॉयडिज्म है, बॉडी में बहुत ज़्यादा फैट है, कफ बहुत ज़्यादा होता है गले में, नाक वाक ब्लॉक होता है, उनको चूना और सौंफ वाला जो पान है कि पान में ले चूना लगाए, सौंफ डालकर खाए, वो ज़्यादा अच्छा है। अब और हमने जैसे बात की कि पान गर्मी बढ़ा देता है, तो जो गर्म नेचर के लोग हैं जिनको हीट बहुत ज़्यादा लगती है, ऐसे लोगों के लिए गुलकंद वाला पान जिसमें कि कत्था कत्थे को आयुर्वेद में खदिर बोलते हैं। तो कत्था लगा हुआ पान जिसमें कि गुलकंद डाला है और इलायची, ये सब एक टाइम पे चल जाएगा। थोड़ा सा सुपारी भी खा सकते हैं जिनको पित्त ज़्यादा है, क्योंकि सुपारी ठंडा है, गुलकंद ठंडा है और कत्था भी ठंडा है, तो वो पान की हीट को कंट्रोल कर देगा। और जो वात वाले लोग हैं वो एक मीठा पान जिसके अंदर पूरा लौंग, इलायची, सौंफ वो डाला हुआ ज़्यादा उनके लिए अच्छा है। तो तीन अलग लोगों के लिए तीन अलग चीज़। तंबाकू वाला पान ऑब्वियसली आयुर्वेद में और बाकी सभी जगह पे मना किया जाता है।
तो क्या ऐसा कोई आ, मतलब जैसे सीजन्स हैं समर विंटर, तो इसमें अगर ऐसा कोई है जो जिसमें खाना ही नहीं चाहिए, या ऐसा कोई है जिसमें खाना मतलब अच्छा हो, फ़ायदेमंद हो?
अच्छा सवाल है। दो से जो भी गर्म मौसम है, खास करके गर्मी का मौसम और अभी जो शरद ऋतु चल रही थी पंद्रह सितंबर से लेके पंद्रह नवंबर तक, उस टाइम पे पान क्योंकि ऑलरेडी गर्म है नेचर में और हीट बढ़ा देगा तो अच्छा नहीं है। बट जो ठंडी के मौसम है, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, इन चार महीनों में आप पान बिंदास खा सकते हैं।
हम्म। और ये सर पान जो है डायबिटीज़ में आ, कैसे हेल्प करता है?
पान डायबिटीज़ में इसका डायरेक्ट इम्पैक्ट तो नहीं है, बट डायबिटीज़ जो बीमारी है, हम आयुर्वेद में उसको प्रमेह से बहुत बार रिलेट करते हैं, वो कफ डोमिनेंट बीमारी है। तो आप डायबिटिक पेशेंट को देखो, वो कुछ काम नहीं करता, आलसी के जैसे डला हुआ रहता है, उनको कुछ मोटिवेशन ही नहीं रहता, एकदम आलसी जैसे रहते हैं। ये कफ को कम करता है, आलस को कम करता है। तो खाने के बाद चूना लगा हुआ जो पान है वो उनके थोड़ा सा आलस्य को कम करने में या कफ को कम करने में डेफिनेटली मदद करेगा।
और सर जैसे देखा गया है कि प्रेग्नेंट लेडीज़ जो होती है उनके प्रेगनेंसी के दौरान बहुत सारे फंक्शंस होते हैं, उनको जैसे क्रेविंग्स होती हैं बहुत सारी, तब वो पान खाना पसंद करती है या उनको किसी रस्म में खिलाया भी जाता है, तो क्या वो उनके लिए सेफ़ है, मतलब वो खा सकते?
प्रेगनेंसी में पान एक जो वो त्यौहार जैसा कोई एक है उस टाइम पे ओके है, या आयुर्वेद में फोर्थ मंथ बोला गया है कि मतलब पेट में जब बच्चा होता है और चौथा महीना होता है, उस टाइम पे बच्चे के खुद के डिज़ायर होते हैं। आयुर्वेद में ऐसे माना गया है कि आत्मा आती है एक बच्चे के थ्रू, उस आत्मा के खुद डिज़ायर होते हैं। फोर मंथ में अगर क्रेविंग हो रही है माँ को स्पेशली पान खाने की, तब तो वो सेफ़ है। बट उसके अलावा अगर कोई मदर को डेली पान खाने की आदत है, शुरू के तीन महीनों में जब जिनको बहुत ज़्यादा लेडीज़ को देखो उल्टी होती है, कुछ खाने का मन नहीं करता है, ऐसे टाइम पे पान चल जाएगा कभी कभार उस कफ को कम करने के लिए।
हाँ।
बट थर्ड या फोर मंथ के बाद पान अच्छा नहीं है और प्रेगनेंसी में एज ए रेगुलर प्रैक्टिस पान को थोड़ा अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि इसके अंदर क्षार होते हैं और क्षार जो है वो प्रेग्नेंट लेडीज़ के लिए उतना अच्छा नहीं है।
तो सर पान के साथ जो चूना खाया जाता है, चूना सुपारी, तो ये सब अ, मतलब उसकी कोई मात्रा होनी चाहिए या कैसे होना चाहिए? या चूना मतलब खाना पान के साथ वो कितना फ़ायदेमंद है या उसके क्या नुकसान?
पान की मात्रा, चूना खाना तो डेफिनेटली फ़ायदेमंद है ही, क्योंकि वो भी एक टाइप से क्षार है, पान के अंदर भी क्षार है। अब क्षार का आयुर्वेद में ऐसे बोला है कि कम मात्रा में ये बहुत अच्छे होते हैं, स्पेशली जिनको गांठें होती है। आप लाइपोमा की गांठ देखिए, हाइपोथायरॉयडिज्म में कैंसर की गांठें देखने मिलती हैं, पीसीओडी जैसी, उन सारी चीज़ों में पान और चूने का कॉम्बिनेशन, मतलब कफ रिलेटेड बीमारियां हैं तो बहुत अच्छा है।
हाँ।
बट अगर किसी को ऑलरेडी बहुत ज़्यादा गर्मी, ब्लीडिंग ये सब लग रही है, तब ना तो चूना और ना ही पान, दो के दोनों अच्छे नहीं हैं, दोनों क्योंकि गर्म है नेचर में।
तो सर पान जो है, पान खाने के बाद क्या कोई ऐसी चीज़ है जो कि खाना अवॉइड करना चाहिए? जैसे कि बोला गया है अ, अ, कोई एक चीज़ खाते हैं उसके अपोजिट कोई खाते हैं, जैसे विरुद्ध आहार। तो अ, पान खाने के बाद कोई स्पेसिफिक चीज़ अवॉइड करना है जो कि मतलब अ, विरुद्ध आहार माना जाए, ऐसी कोई चीज़ है?
पान तो नॉर्मली जो अपने देश में परंपरा है वो खाने के बाद है, उसको एक टाइप से अनुपान की तरह यूज़ करते हैं कि खाने के बाद क्या लेना चाहिए। तो पान के बाद तो डेफिनेटली और कुछ भी आपको खाना अवॉइड करना चाहिए। बट अगर आपने खाने में मिल्क प्रोडक्ट से ऐसी कुछ चीज़ जैसे दूध लिया है, इस तरह के आइटम अगर आपने खाए हैं तो पान खाना आपके लिए अच्छा नहीं है। नॉर्मल खाना खाने के बाद आप पान ले सकते हो। पान खाने के बाद जो डेढ़ दो घंटे बाद है केवल पानी लेना ही अच्छा है, वो भी सादा पानी, क्योंकि पान ऑलरेडी गर्म है, उसके ऊपर और गर्म पानी पियोगे तो अच्छा नहीं है। पान खा के ऊपर से फिर आप और कोई मिठाई विठाई खा रहे हो तो वो अच्छा नहीं है, क्योंकि हमारे देश में खाने की एंडिंग ही पान खा के करते हैं। जाते जाते एक और टिप, पान हार्ट के लिए भी बहुत अच्छा है। तो ऐसे लोग जिनका हार्ट प्रॉपर काम नहीं करता, जो दिन में सोते हैं, बहुत ही आलसी हैं, फैटी लीवर जैसी तकलीफ हुई है और उसके कारण हार्ट पे इम्पैक्ट हो रहा है, कोलेस्ट्रॉल लेवल जिनका बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है, उन सारे लोगों के लिए खाने के बाद पान खाना अच्छा है। बट दिन में एक या दो से ज़्यादा पान नहीं होना चाहिए। और अगर आपको हीट गर्मी रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो पान अवॉइड कीजिए, बाकी कंडीशन में पान खा सकते हैं। फिर भी डाउट है कि पान खाएं या ना खाएं तो आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक डॉक्टर्स को दिखा के अपनी प्रकृति चेक कर लीजिए। और दिन में एक से दो, दो पान लिमिट है, दो पान तक आप खा सकते हैं, वो आयुर्वेद के हिसाब से सेफ है। तो उम्मीद है आपके डाउट्स क्लियर हुए होंगे।
Okay, thank you.
Okay, thank you.